हजरत बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाह अली की छब्बीसवीं के मौके पर आज बरोज पीर को ट्रस्ट पदाधिकारी और हकीकतमंदों की मौजूदगी में रस्म परचम कुशवाही ताजबाग बारगाह में अदा की गई। आज हजरत बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाह अली ट्रस्ट 102वें साल में प्रवेश कर रहा है, जिसके चलते आज छब्बीसवीं के मौके पर पदाधिकारी और हकीकतमंदों की मौजूदगी में रस्म परचम कुशवाही अदा की गई, जहां ताजबाग शरीफ की बारगाह में काफी ज़ायरीनों ने शिरकत की और बाबा की करिश्मा और आशीर्वाद के भागी बने। इस समय जानकारी देते समय ताजाबाद शरीफ के बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाह अली ट्रस्ट के सेक्रेटरी ताज अहमद राजा ने बताया कि बाबा के रहम से हम 102वें साल में प्रवेश कर रहे हैं और आज छब्बीसवीं के मौके पर सजाद नशी हकीकतमंद और ट्रस्ट पदाधिकारियों की मौजूदगी में रस्म परचम कुशवाही अदा की गई, जहां ट्रस्ट कार्यालय से परचम बाबा के निशानगाह तक पहुंचाया गया। गौरतलब है कि इस समय ताज अहमद राजा ने जनवरी में आने वाले बाबा के जन्मदिन की मुबारकबाद भी इस वक्त फरमाई।
आज शहंशाह तकलीम हज़रत मोहम्मद बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह के आज छब्बीसवीं है और रस्म परचम कुशाई जो है हज़रत बाबा ताजुद्दीन ट्रस्ट कार्यालय से परचम निकाला जाता है और बाबा हुजूर के निशानगाह पे परचम को पेश किया जाता है। वहाँ पर हमारे इस बीच में इमाम साहब के हाथ से ये परचम कुशाई की रस्म अदा की गई और सज्जाद नशीन हमारे ज़रबीर बाबा, तालिब बाबा और खुद्दाम हज़रात और बाबा हुजूर के चाहने वाले आशिक ताजुल औलिया आज ठंड का जो मौसम रहने के बावजूद भी काफ़ी तादाद में यहाँ पर और हज़रत बाबा ताजुद्दीन की ट्रस्ट की जानिब से यहाँ लंगर का भी भव्य आयोजन किया जाता है। और शाम में मिलाद शरीफ नौ बजे मिलाद शरीफ होगा और उसके बाद में कव्वाली का प्रोग्राम होगा। इस तरीके से आज 102 साल में हम लोग प्रवेश कर रहे हैं बाबा हुजूर के और आने वाले बाबा के 27 जनवरी में जो बर्थडे आने वाला है उसके लिए मैं आप लोगों को मुबारकबाद देता हूँ। इतने कहते मैं हज़रत बाबा ताजुद्दीन ट्रस्ट सेक्रेटरी ताज अहमद राजा।
कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ मनीष टेमरी की।